आगे बढ़ने से पहले हमारी आपसे प्रार्थना है आप टेली का अधूरा ग्यान प्राप्त करना चाहते हैं या उसके विद्वान बनना चाहते हैं यदि आप अकाउंटेंट या विद्वान बनना चाहते हैं तो हमारा आपसे निवेदन है इस वीडियो सिरीज की सभी वीडियोस को एक एक करके क्रमानुसार ही देखें वीडियोस को क्रमा नुसार देखने के दो तरीके हैं पहला है हमारी वेबसाइट द्वारा और दूसरा हमारे यूट्यूब चैनल की प्ले लिस्ट द्वारा टेले के इस वीडियो सिरीज के आज के अध्याय में हम बताएंगे डबल एंट्री सिस्टम क्या है और कुछ अन्य परिभाशाएं इसके पहले वाली वीडियो में हमने आपको अकाउंटिंग की परिभाशा और उसके साथ ही कुछ अन्य परिभाशाएं बताएं थी हम सभी जानते हैं कि पहले अकाउंटिंग मैन्यूली होती थी यानि हिसाब बही खातों में हाथ से लिखे जाते थे और अब ये computer की साहता से होता है पर इसके मूलभूत तत्वों में कोई परिवर्दन नहीं हुआ है आए पहले कुछ वीडियोस में हम समझ लेते हैं कि जो manual accounting होती थी वो किस तरह होती थी साथ ही ये भी देख लेते हैं कि accounting computerized होने से क्या फर्क पड़ गया है व्यापार या व्यवसाय में जब भी कोई वित्ति यानि financial transaction होते हैं तो उनका record रखने के लिए हमें उन्हें कहीं लिखना होता है संसार भर में इसके लिए अलग-अलग पथतियां हैं जिनमें सबसे महत्वपून और scientifically proven है double entry system यानि दोहरा लेखा प्रणानी जैसा कि नाम से ही स्पष्ट है इसमें प्रत्यक लेंदेन दो खातों को प्रतावित करता है एक खाता पाने वाला होता है और दूसरा खाता देने वाला होता है और इसमें प्रत्यक लेंदेन के लिए समान राशी एक खाते के नामपक्ष यानि देविट साइट और दूसरे खाते में जमापक्ष यानि क्रेजिट साइट में लिखी जाती है जैसे हमने bank से 10,000 रुपए नगर निकाले अब यहाँ पर दो खाते प्रभावित हुए है नकत यानि cash और bank इसके entry इस प्रकार होगी यहाँ आपके मन में एक सवाल उठेगा कि खाता क्या होता है कौन सा खाता debit होगा और कौन सा credit तो इसे हम आगे समझाएंगे और आप यह जो प्रारूप देख रहे हैं उसके बारे में हम आगे journal के अंतरगत विस्तार से समझाएंगी यहाँ पहले हम इस lesson में उप्योग होने वाले tactical शब्दों के अर्थ समझ लेते हैं लेंदार यानि creditor वो व्यक्ति या संस्था जो किसी अन्य व्यक्ति या संस्था को उधार माल या सेवाएं बेचती है या रुप्या उधार देती है रिंडाता या लेंदार यानि creditor कहलाती है लेंदार को भविश्य में रिनी से धनराशी प्राप्त होना होती है संक्षेप में जब हम किसी से उधार माल खरीदते हैं तो वो हमारा क्रैडिटर कहलाता है उधारन के लिए पारस ने राहुल से 10,000 रुपए का माल उधार खरीदा यहां पारस की बुक्स में राहुल क्रैडिटर कहलाएगा अब हम समझते हैं देंदार यानी डेटर के बारे में वो व्यक्ति या संस्था जो किसी अन्य व्यक्ति या संस्था से उधार माल या सेवाई खरीदती है या रुपया उधार लेती है रिनी या देंदार यानी डेटर कहलाती है देंदार को भविश्य में एक निश्चित दिन यानि एक निश्चित अवधी के बाद पैसा चुकाना होता है संक्षित में जब हम किसी को उधार माल बेचते हैं तो वो हमारा डेटर कहलाता है उधारन के लिए अनिल ने राज को 5000 रुपे का माल उधार बेचा यहां अनिल की बुक्स में राज डेटर कहलाएगा और राज की बुक्स में अनिल क्रेडिटर कहलाएगा अब हम समझते हैं पूंजी यानि क्यापिटल के बारे में व्यापार का स्वामी यानि ओनर जो रुप्या, माल या संपत्ति व्यापार में लगाता है उसे पूझी कहते हैं व्यापार में लाभ होने पर पूझी पढ़ती है और हानी होने पर पूझी घटती है यहां एक बहुत महत्वपुन बात ध्यान रखें कि अकाउंटिंग में व्यापारे और व्यापार दोनों को अलग-अलग माना गया है इसलिए व्यापार में ओनर द्वारा लगाई गई पूंजी व्यापार की लाइबिलिटीज मानी जाती है यानि व्यापार के लिए ओनर द्वारा लगाई गई पूंजी व्यापार के लिए कर्ज है उधारण के लिए विकास ने 20,000 रुपए नकद और 10,000 के माल से कपड़े का व्यापार प्रारंब किया तो ऐसी स्थिति में उसकी व्यापार में लगी हुई इस पूंजी की राशी 30,000 रुपए होगी अब हम देखते हैं कि स्वामी यानि ओनर कौन होता है वो व्यक्ति या व्यक्तियों का समूँ जो व्यापार में आवश्यक पूंजी लगाते हैं व्यापार का संचालन करते हैं व्यापार की जोखिम सहन करते हैं तथा लाव और हानी के अधिकारी होते हैं व्यापार के स्वामी कहलाते हैं यदि किसी व्यापार का स्वामी या मालिक एक व्यक्ति है तो वह एका की व्यापारी यानि प्रॉपराइटर कहलाता है और यदि मालिक दो या दो से अधिक व्यक्ति हैं, तो साजेदार यानि पार्टनर्स कहलाते हैं. पर यदि बहुत से लोग मिलकर संगठित रूप से कमपनी के रूप में कारे करते हैं, तो वे उस कमपनी के अंशधारी यानि शेयर होल्डर्स कहलाते हैं. अगली परिभाशा है आहरन यानि ड्रोइंग्स व्यापार का स्वामी अपने निजी खर्च के लिए समय समय पर व्यापार में से जो रुपिया या माल निकालता है वो उसका आहरन या निजी खर्च कहलाता है उदारन के लिए यदि कोई व्यापारी दुकान के कैश में से अपने निजी खर्च के लिए 500 रुपए निकाल लेता है तो ये उसकी ड्रॉइंग्स कहलाएंगी संपत्ति यानि असिट्स व्यवसाई की ऐसी समस्त वस्तुएं जो व्यवसाई के संचालन में सहायक होती हैं और जिन पर व्यवसाई का स्वामित्व होता है संपत्ति कहलाती हैं ये दो प्रकार की होती हैं स्थाई संपत्तियां और चालू संपत्तियां स्थाई संपत्ती यानि Fixed Assets से आशे उन संपत्तियों से है जो व्यवसाय में दीर ककाल तक रखी जाने वाली होती है यानि जिनका लाब व्यापार में कई वर्षों तक मिलता रहता है और जो पुना विक्रे के लिए नहीं होती है उदारन के लिए जमीन, बिल्डिंग, फरनीचर, कम्प्यूटर, वाहन, मशीन, आदि और चालू संपत्ती से आशे उन संपत्तियों से है जो आम तोर पर एक वर्ष से कम समय में उप्योग की जाती है यानि जो लंबे समय तक व्यापार में नहीं रहती है जैसे नकदी या जिन्हें आसानी से नकदी में बदला जा सके जैसे देंदार, बैंक बलेंस, स्टॉक, इत्यादी अब हम बात करते हैं दायित्व यानि लाइबिलिटीज की वेजबे रिंड या लोन जो व्यापार को आन्य व्यक्तियों अथ्वा अपने स्वामी या स्वामियों को चुकाने होते हैं दायित्व यानि लाइबिलिटीज कहलाते हैं ये दो प्रकार के होते हैं स्थाई दायत्व यानि Fixed Liabilities और चालू दायत्व यानि Current Liabilities इस्थाई दायत्व से आशे ऐसी देंदारियों से है जिनका भुक्तान दीर्गकाल के पश्चात या व्यापार की समापती पर करना होता है जैसे दीर्गकाल इन्रिंड, Long Term Loan, पूंजी, बिल्डिंग या लेंट क गिर्वी रखकर बैंक से लिया हुआ Long Term Loan इत्यादी चालू दायत्व यानि Current Liabilities से आशे ऐसी देंदारियों से है जिनका भुक्तान निकट भविश्य में करना हो प्राय या एक साल से कम समय में चुकाना होती है यानि ये अस्थाई होती है और व्यापार संचालन में घट् बढ़ती रहती है जैसे अल्पकालिन्रिन यानि Short Term Loan, लेंदार, बैंक लोन, सीसी लिमिट यानि Cash Credit Limit आदी अब हम बात करते हैं अदत्त व्याय की यानि Outstanding Expenses की ऐसे समस्त व्याय जिनकी सेवाएं तो प्राप्त कर ली गई है परंतु उनके मूल्य का भुक्तान अभी तक नहीं किया गया है जैसे कि वर्ष समाप्ति पर कर्मिचारी की सालरी बाकी है या मकान मालिक का किराया बाकी है यानि देना है किन्तु दिया नहीं गया है तो वर्ष समाप्ति पर इसका प्रोविजन करना होगा इस तरह कि प्रावधान को अदत्त व्याय कहते हैं अब हम बा मुल्यों में परिवर्दन से नश्ठ हो जाने या अन्य किसी कारण से जब संपत्ति के मुल्य में कमी आ जाती है तो इस मुल्य में होने वाली कमी को डेप्रिसियेशन कहते हैं उदारण के लिए हमारे पास कोई मशीन है और हम उसका लगातार उपयोग कर रहे हैं इस उपयोग से उसका मुल्य कम हो जाएगा मुल्य की यही कमी मुल्य रास या घिसारा या डेप्रिसियेशन कहलाती है अब हम समझ लेते हैं वित्तिय वर्ष यानि फैनेशल एर को ये बा अवधी 12 मा की होती है इसलिए एक वर्ष कहलाती है हमारे भारत में यह वित्तिय वर्ष एक अपरेल से प्रारंब होकर 31 मार्च को समाप्त होता है उदारण के लिए 1 अपरेल 2020 से प्रारंब होकर 31 मार्च 2021 को समाप्त होने वाली ये जो अवधी है या 12 महीने का से उसमय है उसे एक financial year कहेंगे चले आगे बढ़ते हैं जैसा कि हमने आपको इस वीडियो के आरंभ में बताया कि double entry system में हर लेंदेन दो खातों को प्रभावित करता है तो पहले हम ये समझते हैं कि खाता क्या होता है जब किसी व्यक्ति, विशेश, वस्तू, सेवा या आयवे इत्यादी से संबंधित, समस्त लेंदेन एक निश्यत स्थान पर तिथिवार और नियमानुसार रखे जाते हैं उसे उसका खाता यानि अकाउंट कहते हैं किसे भी खाते के दो पक्ष होते हैं डेबिट साइड यानि नाम पक्ष और क्रेडिट साइड यानि जमापक्ष डेबिट साइड बाई तरफ होता है और क्रेडिट साइड दाई तरफ होता है हम इसे एक उधारन से समझ लेते हैं जैसे हमने राम से एक लाख रुपए उधार लिए और टुकडों में उसे वापस चुका दिए देखिए राम का खाता कुछ इस तरह से दिखेगा इस वीडियो में आपने जाना कि डबल एंट्रे सिस्टम क्या है साथ ही हमने कुछ अन्य परिभाशाएं बताई इसके बाद वाली वीडियो में हम आपको बताएंगे कि अकाउंट्स कितने प्रकार के होते हैं